ओम नमहा सिद्धी ब्याहा आदिम्ति ठंकर पिर्भू आदिनाति मुनिनात आदि ब्यादि अद मद मिटें तुम पद में मम्मात ब्यस्का होता आर्थ है दयामाई सुब धल्म ब्रसे तुम भर पूर हो ब्रसे मिटते कल्म दीनों के दुर दिन मिटें तुम दिन कड को देख सोया जीवन जागिता मिटता अग अभिवेख सरण चलन है आप के तरण तरण जहाज भवदद तड तक ले चलो करुणा करो जिन राज करुणा करो जिन राज करुणा करो जिन राज वरफट्म तीर्थंकर अथीनाथ भगवाणी की मूलना एक पसなथ भगवाणी की बड़तमान सासना एक बड़दवान सौमी की चतरवन सत् petty तीर्थंकर भगवाणी की दाद गुरुत विम्सागर जी माराजी की आच्छार भगन गुरबर स्री विशुद्य सागर जी महराजी की दाए दीप में ब्राज पहन तीन कमनों करोल मुनी भगवन्तों की बोले परम पुझ मुनी स्री एक सौअचने पृत सागर जी महराजी की जैड़ बंदू पुन और पाप चल रहा है पुन्य कब होगा जब संयम धारने करेंगे कुछ संयम पुन्य करके आएंगे जब संयम धारने करेंगे उससे पुन्य की अपने को प्राप की होगी और अगर अगर अपन संयम भी धारने करेंगे कुछ भी नहीं करेंगे तो यह संसार में प्याज की वहांती है जिस परकार प्याज में छिलका होता है एक छिलका निकालो और दूसरा फिर तैयार हो जाता है ऐसा करते जाओ करते जाओ पूरी प्याज निश्ट हो जाती है लेकिन कुछ उससे हासिल होता नहीं ठीक संसार भी इसी परकार है हम अपना जीवन निकालते जाते हैं आसाओं में फसे रहते हैं कि आज हमें इस चीजी की प्राप्ती हो जाएगी और कल उसकी प्राप्ती हो जाएगी और उसी गुदेरबुन में लगे रहते हैं उसी में रुले रहते हैं और हमें प्राप्त होने वाला कुछ नहीं है जिस परकार की वह प्याज का छलका नश्ट हो जाता है उसी परकार हमारा जीवन भी चला जाता है और हम सिर्फ सोचते रहते हैं जोडते रहते हैं और संयम भी राप्त नहीं कर पाते पैसा तो इतना जोड लेते हैं इत तिजोड़ी में भर कर रख लेते हैं लेकिन वह तिजोड़ी साथ जाने वाली होती नहीं है और तिजोड़ी क्या अर्जो सरीर पे बस्त हैं वह भी अपने नहीं हुआ करते और बस्तर तो क्या अपन जो पैसे जोड़ कर रखते हैं वो भी उससे भी अपना कफन नहीं खरीद पाते वह कफन भी समाज वाले ला करके देते हैं बंदूओ कहीं ऐसा अपने जिस दिन बिचार कर लिया उस दिन अपन सैयम को प्राप्त कर लेंगे सैयम धारन कर लेंगे सैयम में रहना अच्छा है असैयमी की अपेक्छा से अगर असैयमी से नरक मिलता है तो सैयम से देवपद प्राप्त हो सकता है तो क्यो ना अपन देवपद को प्राप्त कर लें एंसा नहीं सोचना कि मुख्ष तो है नहीं, अब क्या करेंगे किया आप दुकान पर बैठते हैं, पहले ही दिन सोच लिया करते हैं कि आज एक हज़ार का बेनीफिट हो जाएगा, फायदा हो जाएगा, लाब हो जाएगा अगर ऐसा अगर आप सोचते हैं तो दुकान पर नहीं जा सकते मोख्छ तो आपको जब मिलेगा जब आप सहीम धालन करेंगे और जब सहीम धालन करेंगे उससे देवपल प्राप्त होगा और देवपल से फिर अपन प्रयास करते करते मोख्छ तक की सीड़ी कवर कर लेंगे कर्म तो अपने को करना ही पड़ता है कर्म अपने जैन सद्धानत में ही ऐसा कोई सद्धानत नहीं है जिसमें कर्म की बिवेक्छा ना लिखी हो कर्म करने करने लिखा हो कर्म तो हर जग है, चाहे वो बेसलाब धर्म हो, कोई सा भी धर्म हो, सम्में, बेसलाब धर्म में तो रामान में लिखा है, कर्म परधान, कर्म विसलाखा, कर्म परधान, कर्म विसलाखा, जो जस कराई, सो सल, फल चाखा, जो तस फल चाखा, जैसा कर्म करोगे, जैसा फल तो करें, आजया लोग सोचते हैं कि हमने तो कर्में ऐसा किया नहीं है बहुत से लोग सैयम तो दाड़ने कर लेते हैं लेकिन उनका मान नहीं जाता है अगर बिरती और बन गए, फिर तो और जादा अगर किसी ने चोके में बोल दिया भाईया थोड़ा सा यहां सा कर लो तो मेरे को कहता समझ में कम आता है तो यह है सायम छूटा नहीं आपका सायम तो क्रोध कम करने के उपाय है मान कम करने का उपाय है जिस परकार की आम का वरक्ष है या कोई भी फलार वरक्ष है जब उसमें फल लगे होते हैं वह नीचे की और जुक जाया करता है लोग उस पर पत्थर मारते हैं आम के ब्रेक्ष पर लेकिन वह कभी पलट कर जवाब नहीं देता उसके बदले में फल उर दिया करता है सैयमी की वही हालत होना चाहिए ऐसा नहीं की हमने मान के चक्कर में सैयम धारन कर लिया और उसको वापस उसे डांटने लगे यह तो बिल्कुल अपोजिट हो जाएगा बिप्रित हो जाएगा सैयम जुकना सिकाता है तन्ना नहीं सिकाता मान करना नहीं सिकाता क्रोध करना नहीं सिकाता सेयम के पास जिसक पास आ जाता है उसकी महिमा नराली हो जाया करती है भगवान के पास जाने से इतनी महिमा वड़ा जाती है एक वार हम एक जगह पे थे हमने प्रितिमा नहीं उठाई थी भगवान के आहर नहीं कराई थे सोनेगर में तो करा दिये थे एक बार लेकुन उसके बार फिर हमने आहर नहीं कराए भगवान के पचकल लियानक में किलास हुई किलास के बार हम सोगे हम फ्रेसो करके और कम्प्लीट भी नहीं हो पाए थे आज चार भगवान कि यहां से एक संदेश आया कि भगवान आपको फिर्टमाजी को अहर कराना है हम चकत अचंबित क्योंकि पहले से कुछ बोला नहीं था और मालूम भी नहीं हमने बोला कि दो तीन संजे थे उस समय एक भटारक जी भी थे जो आप अच्छी तरीके जानते हैं और एक सुखदाजी भी थे उसी समय तो हमने बोला यह सुखदाजी को बोला होगा कई नहीं उनने इस पश्ट बोला है कर संजे भोपाल को अच्छा हमारा मन पिर फुलित हो गया गदगद हो गया और मानो उस दिन ऐसे भाव हो रहे थे ऐसे भाव कि उसकी ब्याग क्या उसका अनुभाव आपको हम क्या वदाएं जिस दिन हमने भगवान के आहार कराए उस दिन हमारे जमीन पर मानो जमीन पर पहरी नहीं थे इतनी खुशी हमने आचार भगवन से बोला भगवन आज तो क्या चमतकार हुआ हमें खुद नहीं मालूम हम खुद नहीं समय सकते इस चीज़ को आचार भगवन बोले ठीक है आचार भगवन को अभी कुछ किसी से कुछ बोलते नहीं है या तो ठीक है, ठीक है, देखते हैं, कोई भी पहुंच जाए, कुछ भी ठीक है, अच्छा है, जो करोगे अच्छा करोगे, हम इसा आचर भगवन ऐसा ही बोलती हैं, जिसको सहियम प्राप्त हो जाए, अब कोई भी ठीक है, कि मैं सहियम मी ले लूँ, ब्रत भी धारन कर लूँ, और मान भी न जाए, तो यह तो एक मियान में दो तलवार रही नहीं सकती, या तो तलवार ही रहेगी, या फिर सहियम ही रहेगा, ऐसे ही जिस दिन अपन सहियम लेकर मान को छोड़ देंगे, और मान को छोड़ करके, अपनी आत्मा में रमन करने लगेंगे, उस दिन मानना, उस दिन समझना, कि हाँ हमने सच में सहियम धारन किया है, अगर किसी ब्यक्ती को प्यास लगी है, बहुत से ब्यक्ती ताला में जाते हैं और गंदा पानी पी करके आ जाते हैं, और एक ब्यक्ती और है, उसको भी भुद जोड़ से प्यास लगी है, लेकिन सूच जल मिल नहीं रहा, क्या करें? पानी तो पीना है तो पानी तो पीशकते हो लेकिन निर्मली करकर सुद्धी करन करकर उसको पीशकते हो ऐसा नहीं कि मुक्ष तो है नहीं है तो अब हम सैयम क्यों धारन करें सैयम तो अभी हमेरे धारन करना भाईया तक प्रान ही निकल जाएंगे फिर सहीम किसमे धारन करोगे क्या धारन करोगे सहीम तो आप एक काम करो जब सच्छ जल होगा उससे अपने को और सुद्ध कर लेना लेकिन गंदाब जल ना पी करके इस बिसे भोगों में ना पढ़ करके नरक ना जा करके और अपन सहीम रूपी जल को धारन कर लें और पी लें थोड़ी सी अपनी प्यास बुजा लें और नरमल जल को फिरवाद में अपन धारन कर लेंगे जब अपने प्रान बच जाएंगे तो हम आगे और सहीम धारन कर लेंगे जिस दिन आप सहीम धारन कर लेंगे देवपद को प्राप्त हो जाएंगे उस दिन उधर से चल करके और अपन जो है मोक्ष के गामी तैयार हो जाएंगे हर व्यक्ति यह सोचता है बोलता है कहता है कि हमें आज तक मिला क्या संसार में क्यों करें क्या रखा है हमने तो इतना पुन्न किया तुमने आज पुन्न किया कब कब किया देखा कब पुन्न किया था या पाप की क्रिया करने गए थे बहुत से लोग माहाजी को आहार देने भी जाते हैं किसी ने अगर बोल दिया यह चीज़ मच चलाओ अभी या बाद में चलाना तो बौरन क्रोध आ जाता है और चौके से भी भाग जाये करते हैं बहुत से लोग तो आपने पुनने का बंद किया या पाप का और जो बेवस्ता पक होने भी चाहिए बढ़ता है भैया ठीक है आप चला रहा है चलालो कोई बात नहीं है हमारा भाग होगा तो अच्चे होंगे नहीं भाग होगा आप 24 घंटा देखते रहना सोजते रहना कुछ भी नहीं कर सकते अगर हमारे भाग में आज है ही नहीं अंत्रा है तो कोई उसे टाल ही नहीं सकता हमें कुछ दिखेगा ही नहीं हम अपनी ही घटना बताते हैं हम सदभाव सागर जी के साथ गए आहार करने के लिए हमने पूरा सोधा ग्रास हमें नहीं देखा हमें बिल्कुल भी नहीं देखा जब कि यह से करके आप संजवी आपको मालूम है हम कैसे कराते थे उसके वाद ही वह हमें नहीं दिखा और जैसे ही हमने अपको उनने देख लिया हम ऐसे कर रहे थे उनने देख लिया और छोटा मोटा नहीं बहुत बड़ा वाल था देख लिया उन्होंने ऐसे किया हमने कि आपको तो लेना पड़ेगा हमने जवरस्ती अब यह भी नहीं कह सकते कि नहीं उन्होंने खोल दी हमने कि आपको तो लेना ही पड़ेगा और जैसे हमने लिया उन्होंने दिखाया हमने कही बता यह सर्म की घटना है तो कुछ निमती भी होते हैं कुछ उपादान भी होते हैं सर्म को दोस्त भी नहीं देना चाहिए और इंसा भी नहीं सोचना चाहिए कि अगर हमारे दोरा अंतरा आता है या हमारे दोरा कर्मों क अच्छे नहीं होता तो फिर हम अहार देने भी नहीं जाएंगे या हम बिरत धाल नहीं करेंगे हमाई सामर्थ नहीं है सामर्थ तो आपकी है बहुत सामर्थ है आप छुपाए बैठी है हाँ कर्म उदे में आ रहे हैं वो अलग विसे है वो अलग चीज है कि कर्म उदय में हैं तो हम नहीं कर सकते विस्वास होना चाहिए अन्यन की दर है अन्यन चोर को जब विस्वास हो गया कि सेथ कभी जूट नहीं बोल सकता तो उसको चोर था विस्या में लिप्त था विस्या के कहने पर चोरी करने गया लेकिन बिस्वास था स्रद्धा थी स्रद्धा से बहुत-बहुत काम बन जाया करती है जब पुन्नोदे में आता है तो सभी को अंजन्चोड की कथा मालुम है और सब जानती है यह स्रद्धा के ही वलबर उसने अपना छीका काटा और सद्धा के हिवल पर वह स्वर्ग गया क्या चातक पक्षी को नहीं जानते एक पक्षी हुए करता है चातक वह उसके पुत्र को बहुत जम के प्यास लगी उसने बोला मां हम आज पानी पीने के लिए जा रहे हैं उसने बहुत समझाया कि देखो बेटा हमारे कुल में हमारे जाती में हमारे बंस में ऐसा नहीं है कि हम कहीं का भी तालाप का पानी या कहीं पोखर का पानी या कहीं का भी पीलें हमारा तो कुल की परंपरा है कि स्वाती नक्षत्र में जो भूंद गिरती है और जो भूंद गिरती है हम उपर आकास से तपकती हुई भूंद को लेते हैं और उसी को गढ़न करते हैं आखर पुत्र था modern जमाने का था आज बोलो बही मोबाल नहीं चला न तो कहते हैं कि हमें time pass नहीं होता ऐसे modern बहुत था लेकिन जब संसकार अच्छे हुआ करते हैं अपने संसकार अच्छे अपने अच्छे दिये हैं पुत्र को तो वह return भी हो जाया करता है अपने संसकारों को उपर भी विस्वास रंगना चाहिए जब है चातक पक्षी नहीं माना उसके माने कहा ठीक है जाओ पी करके आजाना कोई बात नहीं जब है पक्षी लेकिन याद रखना मेरे थोड़े संसकारों को भी ध्यान में रखते जायना इतना बोला और उसने माने आग्या दे दी जब है पुत्र चला चलते गया मान सरोबर को पास नहीं था दूर था मान सरोबर वह चलता गया साम हो गई साम के समय वह एक ब्रक्च के नीचे बैठा देखता क्या है एक ब्रद दादा जी एक खटिया पर कराह रहे थे पड़े थे एक उसका पुत्र आया पुत्र योवन था सुबह से साम तक गया मजदूरी करने के लिए जब आया तो हाथ खाली लेके आया पुछ लेके नहीं आया जब भह बोला पता जी पुत्रों से बोले पता जी दादा जी कि आप आगाए कुछ ले आए उसने बोला दादा जी पता जी हम आप से छमा मांगते हैं आज अपने भोजन की विवस्ता नहीं हो पाई बोले ठीक क्यों क्या आज मेनत नहीं की बोले आज समय नहीं मिला अच्छा क्यों क्या करते रहे बोले मैं जा रहा था रास्ते में एक महरों की इस थैली पड़ी मिली थी तो मैंने उसे देखा और देख करके बोले फिर क्या हुआ बीच में ही दादा बोल पड़े फिर क्या हुआ तुमने उसको रख ली क्या बोले आपके संसकार थे मैं उसको कैंसे रखता था मैं उसी ब्यक्तिकी जिसकी थी उसकी खोज करता रहा और खोज करकर के उसको मैंने ढूडा और ढोड़ करके उसको दे दी बोले बहुत अच्छा किया लेकिन वह दो मोड़ मेरे को दे रहा था भोले फिर दादा जी पीच में बोल पड़े उटकर बैट गए जो कराय रहे थे हिलने की जिनकी सामर्थता नहीं थी वह उटकर बोल पड़े क्या तूने वो ले ली बोले नहीं पता जी आपके दिये हुई संसकार थे मैं इसे कैसे ले सकता हूँ मेरे को याद आ गया था कि जब चा तक पक्छी अपनी स्वाती नक्छत्र में ही बूंद का पानी गहने करता है तो मैं आपके दिये हुई संसकार को कैसे भूल सकता हूँ वहे दो मोरे मेरे को दे रहा था मैंने उससे बोला फिर भी जो में बोल पड़े फिर तुमने क्या बोला बहिया सेड़ जी अगर मेरे को लेना होता तो यह थैली तो पूरी ही रख सकता था मैं मैं दो मोरे क्यों लेंगा यह तो मैंने किसी ने देखी भी नहीं थी किसी को मालूम भी नहीं थी आपको भी मालूम नहीं थी और मेरे पूरा जिंदगी आराम से कड़ जाती मैं खुब ऐस से रहता लेकिन मेरे को न उपहार चाहिए ना कुछ चाहिए मेरे दादा जी ने तो मेरे को यह संसकार सिखाए है और मैं उनी संसकार के आधार पर यह चल रहा हूँ तब वह दादा बोले ठीक किया पुत्र वह दादा उटके खड़े हो गए वह पता जी उटकर खड़े हो गए खड़े होकर उस बालक की पीठों की बोलेक बहुत अच्छा किया कोई बात नहीं हम भूंके तो रह लेंगे एक दिन भूंके रहने में क्या हर्ज है जब चातक पक्छी इतनी भीशन ग्रीस में तपती दोपहरी में भी और कहीं पोखर का जल नहीं पीता किसी नाले गंदे का जल नहीं पीता किसी तालाब का जल नहीं पीता तो फिर हम क्या एक दिन भूंके नहीं रह सकते एह सुनका रहा था वह उसी पेड़ की नीचे बैठा चातक पक्छी इतना सुनते सुनते सुबह हो गई और वह सोवे होते ही वहां से उड़ गया उड़ करके जा करके अपने मां के पास पहुँचा जबकि मां समझ गई थी कि यह तो खाली आया है पी कर पानी नहीं आया क्योंकि इतने जल्दी मांसरोबर की यात्रा हो ही नहीं सकती थी वह पूश्ती है क्या हुआ बेटा पानी मिला पी आये तरप्तो संतुप्तो वह बोला उसने पूरी घटना सुना दी और बोला कि देखो मां आपके दिये हुए संसकार हैं उन संसकारों से मैं कैसे डिख सकता हूँ जब एक मनुस पिर्थिवी लोग में एक मनुस हमारे कुल क हमारे बंस की हमारे परंपरा की दोहाई देता है उस बंस परंपरा को मैं कैसल लजा सकता हूँ मैं इतना गिरा हुआ भी नहीं हूँ उस मा के आँकों में आंसु आ गए गदगद हो गई वह बोले मेरे को अपने पालन करने में अपने संसकार देने पर पूरा बिस्वाश एक दिन तुम ऐसा ही करोगे, वही तो यहां कह रहे हैं, आप सोच रहे होंगे, माराज जी क्या कर रहे हैं, यह कहानी सुना रहे हैं, बरम विरते पदम देवम, ना विरते वत नारकम, छाया तपस्त और भेदा, पिरती पालेत उर्महान, यह वही चल रहा था, आप सोच रह एंनिताख माने उनिताश झारडी जएवम, ना उने समय कर रहे हैं, उत ए not.